आपके स्टुडेंट्स चलिए देखे फोर्थ कोश्चन स्टार्ट करते हैं चैक वैदर 5-2, 6-4 & 7-2 are the vertices of an isoskillis triangle अब पहले तो वही बात कि isoskillis triangle होता कि इसका पता होना चाहिए तब भी तो हम इनको check कर पाएंगे तो isoskillis triangles कैसे triangle होते हैं जिनकी कोई भी दो sides आपस में क्या हो equal हो यानि कि उनकी जो length है वो length equal है तो अब मान लेते हैं हमारे पास A, B, C ये वो 3 points है उके तो उन 3 points को join करते हैं तो हमें पता है तीन distances यानि कि 3 sides हमारे पास exist करेगे जिनका हम distance ने कावल लेंगे A, B का distance, A, C का distance और B, C का distance तो जो distance होगा वो हमारे पास triangle के 3 sides को represent करेगा कि वो कितनी long है तो हमें बस ये देखना है कि कोई भी 2 distance जो है वो आपस में क्या होने चाहिए एक्वल होने चाहिए और तीसरा non-equal क्योंकि अगर तेनों एक्वल हो गए तो किस टाइप का बन जाएगा एक एकुलेटर टाइप का triangle बन जाएगा ठीक है तो simple सा यही काम करना है तेन distance find out करते हैं स्टार्टिं किस से होगी वही नेम देने से 5-2, B 6-4 and C 7-2 B, given points, given points and compare them compare them with x1, y1, x2, y2 and x3, y3 respectively यह तो I think आपको प्याद ही हो गया होगा ठीक है तो अब हम एके करके A, B, B, C, C, A इन सभी के value निका लेते हैं और उससे पहले x1, x2, x3 ताकि बाद में दिक्कत ना है y1, y2 and y3 इनके values को find out को लेते हैं देखे, x1 is 5, y1 is minus 2, x2 is 6, y2 is 4, x3 is 7 and y3 is minus 2 ठीक है, so एके करके आप तीनों distance निकालते हैं फटा फट देखे, I, B क्या होजाएगा, x2 minus, x1 whole square, plus देखे, आप यहाँ पर अपने accordingly changes कर सकते हैं मैंने यह चीज़ भी बताई थी, वो यहाँ try करके देखते हैं भई, y2 minus y1 ही लिखना जरूरी नहीं, आप y1 minus y2 भी लिख सकते हैं यह मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जो minus है, उस minus के बाद अगर फिर से negative sign आता है तो अगर हम उससे बचना चाहें, तो ऐसा कर सकते हैं, अगर मैं y2 minus y1 करता तो y1 already negative है, और हम उससे बचना जाते हैं, तो मैंने y1 को पहले लिख लिया, y2 जो की positive था, उसको बाद में लिख लिया हाँ अगर दोनों ही negative है, तब इस चीज़ से नहीं बचा जा सकता है, तो आप इन values को यहाँ पर substitute कर कर देख जाते हैं और इसे भी कोई फ़र्क ने पढ़ता की, x2 minus x1 लिख रहे हैं और यहाँ 1 और 2 बाद में लिख रहे हैं, okay, doesn't matter क्यूंकि हमारी जो problem है, यह 2 जो है, power, power 2 यह खतम कर देता है, so 6 minus 5 whole square and that one is minus 2 minus 4 whole square, देखें अब, जो values रखी नहां से, तो देखें, 6 minus 5, 1, 1 square is 1, minus 2 minus 4, minus 6, so minus 6 square is 36, it is root of 37, okay, so जो final तीनों distance आ जाएंगे, जैसे कि last question में भी किया था, उसके accordingly देखेंगे इनको हमें पॉइंटों में express करने की ज़रूरत है या नहीं है, okay, so a, b, b, c और निकाल लेते हैं, तो भी से में देखें, 2 और 3 यूज हो रखे हैं, so accordingly जो आपको बैटर लगे, वो यूज का चकते हैं, x3 minus x2 whole square, okay, और in the same way देखें, y3 minus y2 whole square, तो यह देखें, क्या बन जाएगा, 7 minus 6 whole square, and minus 2 minus 4 whole square, तो I think इतने से ही हमारे बास वैसे answer आ रहे है, 7 minus 6, 1, 1 square, 1, minus 2 minus 4, minus 6, same condition है, और minus 6 square, 36, तो यह total कितना आ गया, 37, तो फिलहाल हमारे पास दो side तो आ गई, यानि कि इतना तो confirm है कि यह isoscalous तो बनेगा ही बनेगा, अब third side पर काम करना है, अगर, यानि कि third side का मतलब है, CA पर, या AC, अगर वो भी equal आ गई, तो isoscalous नहीं होगा, equilateral बन जाएगा, लेकिन हमें वही चेक करना है, तो फटा फट उसको भी चेक कर लेते हैं, देखिए, CA, इसमें हमारे पास 3 और 1 यूज हो रहे हैं, हना, तो ऐसे में हम क्या गड़ते हैं, तो देखिए, इसमें हम better कोई भी रहेगा, दोनों में ही negative है, जिससे बचने के हम कोशिज कर रहे हैं, कोई फायदा नहीं है, okay, so x3 minus x1 का whole square, and y3 minus y1 का whole square, so इनके values रखते हैं, देखिए, x3 is 7 और 5, so 7 minus 5 whole square, and y3 क्या हो गया, minus 2, and then formulae का minus, and y1 क्या है, minus 2 again, so जो की actual में cancel ही हो जाना है, तो देखिए, 7 minus 5, 2, 2 का square, 4, minus 2, and then, ये क्या हो जाएगा, plus 2, so minus 2, plus 2, 0, and 0 का square, 0, तो देखिए, final answer मारे पस क्या रहे है, 2 रहे है, तो अब हम यहां क्या हो रिसकते हैं, here, a, b, here, a, b, and b, c, are equal, but c, a is not equal, therefore, a, b, and c, are the vertices of an isoscalous triangle, करना है, ठीक है, यही हमें check करना था, था साथ, इसी तरह से हमें आगे questions में quadriletals भी दिये जाएंगे, कि हमें quadriletals के 4 vertices देकर यह पूछा जाएगा, कि बताएए किस टाइप का quadriletal है, paralogram, rectangle, rhombus, या कोई square, या इन मेंसे कोई भी नहीं है, तो हम इसी तरह से check करेंगे distance find out करके,